तो वन सेकेंड में फिर से आ गया एक न्यू वीडियो लेकर और इस वीडियो में मैं बात करूंगा Spider-Man 4 मूवी के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फैंस चाहते थे Black Cat को देखना Spider-Man 4 मूवी में, तो उनका सपना पूरा होगा शायद। और ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो रिसेंटली रूमर ये निकल के आया है कि Madelyn Cline बातचीत कर रही है स्टूडियो से ताकि वो अपीयर हो सके Spider-Man 4 मूवी में। बात करूँ कि वो कौन से रोल में नज़र आ सकती है Spider-Man 4 में, तो वो रोल हो सकता है Black Cat का या फिर हो सकता है Gwen Stacy का। तो let's see कि वो कौन से रोल में नज़र आती है। पर्सनली मैं चाहूँगा कि ग्वेन के रोल में वो अपीयर हो। अभी देखते हैं आगे क्या होता है। और अब बढ़ते आगे और बात करते हैं Spider-Man 4 के working टाइटल के बारे में। तो जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हो तो ये है working title Spider-Man 4 movie का। और एक रूमर ये है कि Spider-Man 4 के जो इवेंट्स होंगे वो सेट होंगे Avengers Doomsday के बाद के, यानी कि Avengers Doomsday में जो कुछ भी होगा उसकी स्टोरी को आगे कंटिन्यू किया जाएगा Spider-Man 4 में। लोग सोच रहे थे कि Spider-Man 4 में पहले की स्टोरी बताया जाएगा क्योंकि Spider-Man 4 दोनों एवेंजर्स के बीच में रिलीज़ हो रही है, तो लोगों को ऐसा लग रहा था। बट रूमर के अकॉर्डिंग ऐसा नहीं होगा। Spider-Man 4 की जो स्टोरी होगी वो Avengers Doomsday की बात की होगी। तो मे बी ऐसा हो सकता है कि Avengers Doomsday के एंड में स्पाइडरमैन को मिले Venom, और जो Spider-Man 4 होगी वहाँ पर स्टोरी बताई जाए Venom और स्पाइडरमैन की कि आगे वो लोग कैसे कंटिन्यू कर रहे हैं उनकी जर्नी। और ये मूवी मल्टीवर्स से भरी हुई होगी डेफिनेटली, इससे तो मैं कंफर्म हो चुका हूँ। और हो सकता है कि टॉबी मैगवायर और एंड्रयू गारफील्ड फिर से उनका अपीयरेंस इस मूवी में दे, जो कि देंगे ही। और जितना भी आप लोग कह लो, मेरे हिसाब से ये एक मल्टीवर्स लेवल मूवी होने वाली है अगेन, और पिछले से और बड़ी होगी, यानी कि स्पाइडरमैन नो वे मूवी से भी और बड़ी होगी ये। तो आगे जो कुछ भी होगा मैं आप लोगों को बता दूंगा, चैनल पे बने रहिए। I hope कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को लाइक करो और कोई न्यू बंदा है बंदी वो चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करो। तो मैं मिलता हूँ वैसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, टिल then channel को शेयर करो।